हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सबका मेरे चैनल triptipistastefultable में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ब्रेड चमचम। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है, तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है पाँच ब्रेड। इसके मैं साइड कॉर्नर को कट करके हटा दे रही हूँ। इसे हमें बस बीच वाला पार्ट यूज़ करना है। अब इसे एक मिक्सिंग बाउल में लेके इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर ले। अब वार्म मिल्क की मदद से इसका एक डो तैयार करेंगे हम। दूध उतना ही लें जितना एक डो बनने के लिए ज़रूरी होता है। जैसे हम रोटी के लिए डो लगाते हैं, इसका भी डो बिल्कुल वैसे ही लगाएंगे। तो दूध अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर लें, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, ज़्यादा सख्त भी ना हो डो। अब आप इसे जो भी शेप देना चाहें आप दे सकते हैं। मैं इसे चमचम का शेप दे रही हूँ, आप gulab jamoon का शेप भी देके इसे बना सकते हैं। कुछ इस तरह से सारे शेप हम रेडी कर लेंगे। इसमें ना तेल लगेगा ना घी लगेगा। अब इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे fry करेंगे करीब दस से पंद्रह मिनट तक के लिए। ये बिल्कुल लो फ्लेम पे fry होगा ताकि ये अंदर से अच्छी तरह से पक जाए। इसे हमें लाइट ब्राउन होने तक fry करना है। ये देखिए बिल्कुल लाइट ब्राउन हो गया है। अब इसे हम निकाल के साइड रख लेते हैं। तब तक हम चाशनी प्रिपेयर कर लेते हैं। यहाँ मैंने चाशनी के लिए लिया है एक कप पानी और हाफ कप चीनी, उसमें डाला दो कार्डमम। अब इसे हम कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक होने तक पकाएंगे। इसे हमें तार नहीं बनाया है, बस कंसिस्टेंसी जो gulab jamoon की कंसिस्टेंसी होती है वैसे पकाएंगे। उसके बाद ये बॉल्स को भी हम डाल के आधे से एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने लिया है वन थर्ड कप मिल्क और one third cup milk powder और थोड़े से dry fruits चॉप्ड किए हुए। अब इसे हम कंसिस्टेंसी थिक होने तक पकाएंगे जब तक ये खोवे में ना कन्वर्ट हो जाए। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये बहुत ही जल्दी पक जाता है। बस प्रॉब्लम है कि आप इसे चलाते रहें, अगर आप इसे छोड़िएगा तो ये नीचे चिपक जाएगा। ये देखिए हमारे फिलिंग भी बिल्कुल तैयार हो गई है। ये झटपट instant khova भी हमारा बन गया है। अब चलिए हम लोग चलते हैं फाइनल प्रोसेस की तरफ। फाइनल प्रोसेस में हम gulab jamoon को अब बाहर निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप कोशिश करें कि कम से कम एक से डेढ़ घंटे आप gulab jamoon को इसमें डाल के रखें। ये देखिए ये बन गए हैं। अब इसे नाइफ़ की मदद से हम बीच से कट कर लेंगे कुछ इस तरह से।
सारे को कट कर ले रहे थे। अभी जन्माष्टमी का भी मौसम आ रहा है तो घर पे बनाइए और सब गर्मा गर्म खाइए। बहुत ही शानदार और बहुत ही इजी रेसिपी है। अगर रेसिपी पसंद आई तो please subscribe my channel and like this video too. इस तरह से फिलिंग कर देंगे हम सब में। ये हमारा ब्रेड चमचम बनके बिल्कुल रेडी है। Thank you so much for watching my video.